हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे और उम्मीद है आपकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। हम आपके लिए लगातार मेहनत कर रहे हैं। मॉर्निंग में 11 AM practice set solve करते हैं एंड इवनिंग में 4 PM में हम लोग मॉडल पेपर सॉल्व करते हैं। मॉडल पेपर में होल सिलेबस से आपके क्वेश्चंस रहते हैं और प्रैक्टिस सेट में आपके टॉपिक वाइज क्वेश्चंस रहते हैं। ठीक है, तो आप सभी को पता है प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने ब्रायोफाइट्स ब्रायोफाइट्स से रिलेटेड टोटल 40 क्वेश्चन सॉल्व किए थे, जो कि most important and exam oriented questions थे। तो अगर आपने प्रीवियस प्रैक्टिस सेट को नहीं सॉल्व किया है तो डेफिनेटली आप पहले प्रीवियस प्रैक्टिस सेट को ज़रूर सॉल्व करें, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। अगर आपका जुनून है, आपका सपना है टीचर बनने का, तो डेफिनेटली आप इन सभी प्रैक्टिस सेट्स और मॉडल पेपर्स को सॉल्व करें। मैं हंड्रेड परसेंट कह सकती हूँ यहीं से आपका सिलेक्शन होगा, क्योंकि सारी चीज़ें हम आपके लिए फ्री अवेलेबल करा रहे हैं। अगर आप पीडीएफ के फॉर्म में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल्स को ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर आपको लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस मिलेंगे जिनकी आप प्रैक्टिस खुद से कर सकते हैं। क्लियर? टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चलिए डियर एस्पायरेंट्स, एक बार हम लोग अपना सिलेबस देख लेते हैं। जो हमने टॉपिक वाइज सिलेबस को डिवाइड किया था उस इंडेक्स को एक बार एनालाइज कर लेते हैं कि हम लोगों ने कहाँ तक topic wise practice set solve कर लिए हैं। ओके, तो यहाँ पर हमने आपके सिलेबस को टॉपिक वाइज डिवाइड कर लिया था, जिससे कि हम लोगों को आसानी रहे और ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर सकें। तो जैसा कि आप जानते हैं, हम लोगों ने सबसे पहले बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में वायरस, वायरॉइड्स एंड प्रियॉन्स के क्वेश्चन सॉल्व किए थे। इसके बाद किंगडम मोनेरा, किंगडम प्रोटिस्टा, जिसमें हमने बैक्टीरियल सेल से रिलेटेड थ्री पार्ट में क्वेश्चन सॉल्व किए थे। एंड उसके बाद हम लोगों ने फंजाई, किंगडम फंजाई के सारे क्वेश्चन सॉल्व किए। एंड अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, किंगडम प्लांटी के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। किंगडम प्लांटी में हम लोगों ने algae, algae and bryophytes, bryophytes के क्वेश्चंस सॉल्व कर लिए हैं। एंड आज की क्लास में हम लोग टेरिडोफाइट से रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, टेरिडोफाइट्स से रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है, जो कि आपके किंगडम प्लांटी के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद जिम्नो एंड एंजियोस्पर्म बचा है जिसको हम लोग एक ही साथ इंक्लूड कर लेंगे। एंड उसके बाद हम लोग आएंगे एनिमल किंगडम, है ना। किंगडम एनिमल्स में हम लोग कॉर्डेट्स एंड नॉन कॉर्डेट्स को टू पार्ट्स में डिवाइड करके सॉल्व करेंगे। तो इस तरीके से हम लोग एक सीक्वेंस में एक टॉपिक वाइज सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और ये आपके EMRS exam तक फिनिश कर लेंगे हम लोग, ठीक है। एंड इसके साथ मैं आपको बता दूं कि आप किसी भी स्टेट के हैं, सभी स्टेट के लिए ये वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ऑल स्टेट्स में बायोलॉजी का सिलेबस 90% सिमिलर होता है। तो चाहे आप UPSC, TGT, PGT की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप या फिर आप JSSC से हैं, हरियाणा से हैं, झारखंड से हैं या फिर आप बिहार से हैं, तो इन सभी स्टेट के लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट रहने वाली है। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं। So dear aspirants, let's now start. अगर आप चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर एंड लाइक कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, सभी के सभी क्वेश्चंस आपके टेरिडोफाइट्स से रिलेटेड हैं, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस के माध्यम से हमारे टेरिडोफाइट्स का कंप्लीट रिवीजन भी हो जाएगा और साथ-साथ आप ये भी एनालाइज कर पाएंगे कि आपने कितने अच्छे से स्टडी किया है और कितने क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाए। First question, the pteridophytes, the pteridophytes popularly known as quillwort and Merlin's grass, इनमें से किस टेरिडोफाइट्स को हम क्विलवॉर्ट या फिर मर्लिन्स ग्रास कहते हैं?
आइसोइट्स, मार्सिलिया, लाइकोपोडियम या फिर सेलेजिनेला। बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत बेहतरीन। कई बार क्वेश्चंस कॉमन नेम से भी पूछे जाते हैं, तो आपको बताना है इनमें से किसका पॉपुलर नेम है quillwort and Merlin's grass. So यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, आइसोइट्स। जो आइसोइट्स है इसे हम क्विलवॉर्ट और मर्लिन्स ग्रास भी कहते हैं। क्लियर। अगर हम बात करें टेरिडोफाइट्स की स्टडी को, तो टेरिडोफाइट्स की स्टडी को हम टेरिडोलॉजी कहते हैं, pteridology. And father of pteridology, father of pteridology कौन है? F Bower, F Bower. And अगर बात करें Indian father of Indian pteridologist, ठीक है, इंडियन टेरिडोलॉजिस्ट कौन है? एस एस बीर, ठीक है, एस एस बीर। ये जो हैं ये आपके फादर ऑफ इंडियन टेरिडोफाइट्स हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स हैं जिन्हें आपको अच्छे से याद रखना है। एंड जो टेरिडोफाइट्स हैं ये first successful first successful land plants हैं, ठीक है, लैंड प्लांट्स हैं। एंड ये फर्स्ट ट्रेकियोफाइट्स हैं, फर्स्ट ट्रेकियोफाइट्स हैं, या इन्हें हम और क्या कहते हैं, vascular cryptogamous. Vascular cryptogamous means ये कैसे हैं, नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, यानी कि इनमें नो फ्लावर, फ्लावर नहीं बनेगा। अगर फ्लावर नहीं बनेगा तो फ्रूट्स का भी फॉर्मेशन नहीं होगा, तो यहाँ पर किसी तरीके का फ्रूट्स देखने को नहीं मिलता है। एंड फ्रूट नहीं बनेगा तो फिर सीड भी यहाँ नहीं है। तो ये कैसे हैं, क्रिप्टोगेमस हैं, यानी कि नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स हैं और फ्रूट और सीड का फॉर्मेशन नहीं होता है। क्लियर। तो ये कुछ बेसिक बातें हैं जिन्हें आपको अच्छे से याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
Who proposed the stelar theory? जो टेरिडोफाइट्स हैं इनमें हमें स्टीलर सिस्टम देखने को मिलता है, स्टील्स प्रेजेंट होती है। तो जो स्टीलर थ्योरी है किसने प्रपोज किया था? डूरे ने, वीटर एंड स्ट्यूस ने, जिम्मरमैन्स ने या फिर वंटिंघम एंड डोलियोट ने, वेंटिगम एंड डोलियोट ने। सो, यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, Vantieghem and Doliot ने टेरिडोफाइट्स में स्टीलर थ्योरी को प्रपोज किया था। चलिए next question, which are the water ferns? इनमें से कौन वाटर फर्न्स हैं? Marsilea and Azolla, Equisetum and Adiantum, Adiantum, Lycopodium and Selaginella या फिर नन ऑफ these. आप आंसर करेंगे। सो, यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, Marsilea and Azolla water ferns हैं। Now next question देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ध्यान से सॉल्व करेंगे। Tuberculated endodermis with Casparian strips are found in, किसकी एपिडर्मिस ट्रिबिक्यूलेटेड है एंड कैस्प्रियन स्ट्रिप प्रेजेंट होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार रिपीट भी होता है ऐसा क्वेश्चन। लाइकोपोडियम, सिलेजिनेला, इक्विशीटम या फिर मार्सेलिया। आप आंसर करेंगे। So correct answer option number B, Selaginella में जो रूट की एंडोडर्मिस है ये कैसी है? ट्रिबिक्यूलेटेड है एंड यहाँ पर कैस्प्रियन स्ट्रिप्स प्रेजेंट होती हैं। Now next question, peltate disc is characteristics feature of strobilus of which pteridophytes? किस टेरिडोफाइट्स के स्ट्रोबिलस का कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है पेल्टेट डिस्क? ठीक है, पेल्टेट डिस्क नाम के स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होती है कहाँ? स्ट्रोबिलस में। तो ये किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है? इक्विसीटम, सिलेजिनेला, टेरिडियम या फिर राइनियम।
बहुत अच्छा क्वेश्चन, करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number A, Equisetum. Equisetum में पेल जो स्ट्रोबिलस है इसमें पेल्टेट डिस्क प्रेजेंट होती है। अगर आपने अच्छे से डिटेल में सारी चीज़ें पढ़ रखी हैं डीप में, तो डेफिनेटली आप अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे होंगे। अगर क्वेश्चन सॉल्व करके आपको मज़ा आ रहा है तो डेफिनेटली आप चैनल को ज़रूर शेयर करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ज्वाइन करें। क्लियर, जिससे हम भी आपके लिए और ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर कर सकें। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, Fern Adiantum is known by the common name. Fern Adiantum का कॉमन नेम क्या है? Quillwort, adder's tongue fern, adder's tongue fern, आप टंग की स्पेलिंग करेक्ट करेंगे, एडर्स टंग फर्न या हाई सेटेंड फर्न या फिर मेडन हेयर फर्न। तो अभी हमने बताया क्विल वॉर्ट किसे कहते हैं, आइसोइट्स को, है ना, एंड एडर्स टंग फर्न हम किसे कहते हैं, ओफियोग्लासम को, ओफियोग्लासम को। एंड मेडन हेयर फर्न किसे कहते हैं, एडियंसम को। ठीक है, यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगर आपसे पूछा जाए maiden hair tree, maiden hair tree तो हम किसे कहते हैं, गिंगो को। ठीक है, गिंगो को, जो कि आपका एक जिम्नोस्पर्म है, तो ध्यान रखेंगे। चलिए next question, first fossil pteridophyte discover by sir William Dawson is. जो टेरिडोफाइट्स हैं, ठीक है, ये सबसे फर्स्ट फॉसिल टेरिडोफाइट जिसकी डिस्कवरी सर विलियम डाउसन ने की थी, वो फर्स्ट फॉसिल टेरिडोफाइट्स क्या है? राइनिया, हर्नियोफाइटॉन, साइलोफाइटॉन या फिर एस्लेरोजाइलॉन। तो आप आंसर करेंगे, यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, साइलोफाइटॉन एक सबसे प्रिमिटिव फॉसिल टेरिडोफाइट्स है जिसकी डिस्कवरी सर विलियम डाउसन ने की थी। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने के चांसेस हैं। चलिए अगला प्रश्न है, membrane members of pteridophytes are. जो टेरिडोफार जो टेरिडोफाइट्स हैं ये कैसे होते हैं? इनमें एक ही टाइप के स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं, होमोस्पोरस या फिर ये हिट्रोस्पोरस होते हैं, या फिर होमोस्पोरस एंड हिट्रोस्पोरस, या फिर none of the above, none of the above. तो जो टेरिडोफाइट्स हैं इनके स्पोरेंजिया में स्पोर बियर्स होते हैं और यह स्पोर्स दोनों तरीके के देखने को मिल सकते हैं, होमोस्पोरस भी एंड हिट्रोस्पोरस भी। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. चलिए next question, in which of the Pteridophyta roots and leaves are absent. किस टेरिडोफाइटा में रूट एंड लीव्स एब्सेंट होती हैं? टेरिस, लाइकोपोडियम, साइलोटम या फिर ड्रायोप्टेरिस। चलिए आप आंसर करेंगे, ध्यान से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, Psilotum. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the smallest pteridophyte often used as biofertilizer. किस टेरिडोफाइट्स को हम यूज़ करते हैं बायोफर्टिलाइज़र की तरह और वो क्या है? सबसे स्मॉलेस्ट टेरिडोफाइट्स है। मार्सेलिया, मार्सेलिया, साल्विनिया, एजोला या फिर आइसोइट्स, या फिर आइसोइट्स। सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, एजोला। ठीक है, option number C is correct. चलिए next question, which pair of Pteridophyta show circinate vernation. Pteridophytes में कुछ ऐसे मेंबर्स होते हैं जिनकी लीफ कैसी होती हैं? कॉइल्ड होती हैं, जिन्हें हम सर्सिनेट वर्नेशन कहते हैं। ठीक है, सर्सिनेट टैक्सिस कहते हैं लीफ की, जो कि ओपन होती हैं बेस टू अप। ठीक है, ये ओपन कैसे होती हैं? बेस टू अपवर्ड, ठीक है, ऊपर की तरफ से। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Pteris and Pteridium, Dryopteris and Pteris, या फिर Marsilea and Dryopteris, Psilotum and Horneophyton.
सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, Marsilea and Dryopteris में सर्सिनेट वर्नेशन देखने को मिलता है। अच्छा क्वेश्चन है, याद रखेंगे आप। किसी भी क्वेश्चंस में अगर आपको कोई भी डाउट है तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं एंड आप टेलीग्राम चैनल में भी अपने मैसेज को पुटअप कर सकते हैं। Next question, match the following. Column first को कॉलम सेकंड से मैच करना है। कुछ टेरिडोफाइट्स के मेंबर्स हैं और उनके टाइप ऑफ सोराई है, ठीक है। चलिए, ओफियोग्लासम में किस टाइप का सोरस प्रेजेंट होता है, साल्विनिया में किस टाइप का सोरस प्रेजेंट होता है एंड एडियंसम में किस तरीके का सोरम प्रेजेंट होता है, ये आपको बताना है। मैच करेंगे आप ध्यान से। जो ओफियोग्लॉसम है, ओफियोग्लॉसम, इसमें सॉरस किस टाइप के प्रेजेंट होते हैं? आपके सिंपल सॉरस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, सिंपल सॉरस। एंड जो साल्विनिया है इसमें ग्रेडेड सोरस प्रेजेंट होते हैं एंड जो एडियंसम है इसमें मिक्स्ड टाइप के सोरस प्रेजेंट होते हैं। इसके साथ साथ आप ड्रायोप्टेरिस को भी याद रखेंगे, ड्रायोप्टेरिस इसमें भी आपके मिक्स्ड सोरस प्रेजेंट होते हैं। क्लियर? तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Third one two, third one two, option number B is correct. चलिए next question, select the mismatch. यहाँ पर मिसमैच आपको सेलेक्ट करना है। साइलोप्सीडा साइलोटम, साइलोप्सीडा ऑर्डर के अंतर्गत साइलोटम आता है, लाइकोप्सीडा के अंतर्गत सिलेजिनेला एंड इस स्फीनोप्सीडा के अंतर्गत इक्विसीटम। चलिए, तो यहाँ पर आपका क्या करेक्ट हो जाएगा? थर्टीन, थर्टीन में आपको option number C Sphenopsida Equisetum. एक बार आप इसको चेक कर लेंगे क्योंकि एक ऑप्शन मिस है, ठीक है, एक बार इसे आप चेक कर लेंगे प्लीज़। चलिए next question, Given below are some members of Pteridophyta. How many of, of them have eusporangiate type of sporangia? यहाँ पर कुछ टेरिडोफाइट्स हैं, है ना, जैसे Psilotum, Equisetum, Azolla, Salvinia and Dryopteris. तो इनमें से किसके पास स्पोरेंजिया you sporangiate type की प्रेजेंट है? जो टेरिडोफाइट्स हैं इनमें स्पोर कहाँ बियर होते हैं? स्पोरेंजिया के अंदर, और यही स्पोर डिस्पर्स होने के बाद जर्मिनेट होकर न्यू टेरिडोफाइट्स का फॉर्मेशन करते हैं। जो टेरिडोफाइट्स हैं इनकी मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट्स होती है, स्पोरोफाइट्स, ठीक है, जो कि डिप्लॉयड होती है। तो अगर हम बात करें स्पोरेंजिया की, तो स्पोरेंजिया टू टाइप्स की होती है। ऐसी स्पोरेंजिया जो if sporangia, if sporangia develop from, develop from group of cells, ठीक है, ग्रुप ऑफ सेल्स। अगर स्पोरेंजिया ग्रुप ऑफ सेल से डेवलप है तो ऐसी स्पोरेंजिया को हम क्या कहते हैं? You sporangia, ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं? Eusporangiate type, eusporangiate, sporangiate type. And जब स्पोरेंजिया का फॉर्मेशन ओनली वन सेल से होता है, ठीक है, एक सिंगल सेल से स्पोरेंजिया का फॉर्मेशन होता है, तब हम इसे क्या कहते हैं? Leptosporangiate type, leptosporangiate type sporangia. Clear? तो आपको इनके एग्जाम्पल्स याद रखने हैं। लिप्टोस्पोरेंजिएट के अंतर्गत आपके आते हैं एजोला, ठीक है, हम आप राइट डाउन कर लेंगे, एजोला, साल्विनिया इसी के अंतर्गत आती है, और आपका ड्रायोप्टेरिस, टेरिस, ठीक है, मार्सिलिया इसी के अंतर्गत आएगी आपकी Marsilea and Pteridium, and Pteridium, ठीक है, ये आपका टेरिस है और टेरिडियम। फिर से आप एक बार ध्यान से सुनेंगे और आप राइट डाउन कर लेंगे।
लिप्टोस्पोरेंजिएट टाइप की स्पोरेंजिया में हमारे आ जाते हैं Azolla, Salvinia, Dryopteris, Pteris and Marsilea और टेरिडियम। ये कैसे हैं? लिप्टोस्पोरेंजिएट टाइप की स्पोरेंजिया प्रेजेंट होती है। एंड इसके बाद अगर बात करें यू स्पोरेंजिएट में, तो आपके यू स्पोरेंजिएट में आ जाते हैं साइलोटम, ठीक है, साइलोटम एंड लाइकोपोडियम, लाइकोपोडियम जिसे हम क्लब मॉस भी कहते हैं, सिलेजिलेना, सिलेजिनेला आ जाता है इसके अंतर्गत, और इक्विसीटम। बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, किसी भी मेंबर से पूछा जा सकता है। तो इसके अंदर आपका क्या क्या आ गया? साइलोटम, लाइकोपोडियम, सिलेजिनेला, इक्विसीटम, ये आपके कैसे हैं? You sporangiate type. तो यहाँ पर आपके कितने मेंबर्स हो जाएंगे? साइलोटम, इक्विसीटम जो कि आपके स्पोरेंजिएट टाइप हैं। ये कैसे हैं आपके? स्पोरेंजिएट टाइप हैं। एंड एक एजोला, साल्विनिया एंड ड्रायोप्टेरिस, ये आपके लिप्टोस्पोरेंजिएट टाइप हैं। क्लियर? सो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, है ना। Psilotum and Equisetum two members ऐसे हैं जो कि इनके पास स्पोरेंजिया you sporangiate type की है। क्लियर? चलिए next question, next question, in which type of steles stele breaked into many fragments due to overlapping leaf gaps and each stele is called as meristele. आप पॉइंट पकड़ेंगे और आंसर फाइंड आउट करेंगे। सोलेनो स्टील, प्रोटो स्टील, डिक्टियो स्टील या फिर पॉली स्टील। चलिए आप बताएंगे यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा आपका। Option number C, dictyostele. इसे हम क्या कहेंगे? डिक्टियो स्टील। क्लियर? चलिए next question, next question, choose incorrect statement. आपके सामने कुछ स्टेटमेंट है जिनमें से आपको इनकरेक्ट बताना है।
Kidney shaped structure covering the sorus of Dryopteris is known as indusium. The sporangia derived from single cell is called eusporangiate type. ध्यान से पढ़ेंगे। Brown hair present at the base of petiole is called as remainata. In Selaginella the glossopodium is present in leaf. चलिए आप आंसर करेंगे। सो, यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अभी हमने आपको बताया जब स्पोरेंजिया सिंगल सेल से ड्राइव्ड होती है या सिंगल सेल से डेवलप होती है तो हम इसे लिप्टोस्पोरेंजिएट टाइप कहते हैं। तो यहाँ पर आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है? बी है ना, ऑप्शन नंबर बी। सो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? That is option number B. Option number B is correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्यान से पढ़ेंगे आप क्वेश्चन और एलिमिनेटिंग मेथड को यूज़ करते हुए अपने करेक्ट आंसर को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। अगर क्वेश्चन सॉल्व करके आपको मज़ा आ रहा है, आपकी प्रैक्टिस बूस्ट हो रही है, तो डेफिनेटली आप चैनल को ज़रूर शेयर करें अपने friends group, WhatsApp, Telegram, Facebook, ठीक है, ज़रूर शेयर करें। Next question, the pteridophyte which show two unique features. किस टेरिडोफाइट्स के पास टू यूनिक फीचर्स हैं? क्या? First unique features presence of pyrenoid, जो कि क्या है, एल्गल फीचर है, एंड सेकेंडरी ग्रोथ जो कि डाइकॉट एंड जिम्नोस्पर्म का फीचर है। ये दोनों ही फीचर किस टेरिडोफाइट्स में देखने को मिलते हैं? आइसोइड्स, लाइकोपोडियम, ओफियोग्लासम या फिर टेरिस। टेरिडोफाइट्स के कुछ मेंबर्स में पायरिनॉइड्स प्रेजेंट होते हैं। पायरिनॉइड्स क्या हैं? ये फूड स्टोरेज बॉडीज़ होती हैं जो कि बाहर की तरफ प्रोटीन लेयर से सराउंडेड होते हैं और अंदर इसके क्या प्रेजेंट होता है, स्टार्च। ठीक है, जो स्टार्च है वो प्रोटीनीशियस लेयर से सराउंडेड होता है, तो इसी को हम पायरिनॉइड कहते हैं, जो कि एल्गी का करैक्टरिस्टिक फीचर्स होता है। इसीलिए कुछ साइंटिस्ट ने टेरिडोफाइट्स की ओरिजिन एल्गल ओरिजिन बताया है। ठीक है, टेरिडोफाइट्स की ओरिजिन कैसी है? एल्गल ओरिजिन है। एंड एक ऐसा टेरिडोफाइट्स है जिसमें आपको सेकेंडरी ग्रोथ देखने को मिलेगी, जो कि हमें हायर प्लांट्स में देखने को मिलती है, जैसे आपके phanerogams, dicot and gymnosperm. So यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए, आइसोइड्स। जो आइसोइड्स है इसमें हमें सेकेंडरी ग्रोथ और पायरिनॉइड्स दोनों ही देखने को मिलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए next question, vallecular canal, paired root hair, trabeculated endodermis, sporocarp, arrange the above features with their correct genus. Vallecular canal present है, पेयर्ड रूट हेयर प्रेजेंट है, इंडोडर्मिस ट्रेबिकुलेटेड है एंड इसके साथ साथ स्पोरोकार्प एक ग्रुप में अरेंज है। ये किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है? Psilotum, Rhynia, Pteridium, Selaginella. Selaginella, Lycopodium, Ophioglossum, Adiantum, Equisetum, Lycopodium, Selaginella and Marsilea, Dryopteris, Adiantum, Azolla and Pteris. चलिए आप आंसर करने की कोशिश करेंगे। सो, यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, इक्विसीटम, जिसमें हमने क्या देखा, vallecular canal, paired root hair Lycopodium में प्रेजेंट होते हैं, ट्रेबिक्यूलेटेड इंडोडर्मिस सेलेजिनेला की रूट में देखने को मिलती है एंड स्पोरोकार्प का अरेंजमेंट कहाँ देखने को मिलता है? मार्सिलिया में। क्लियर? सो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो गया? Option number C, option number C is correct. चलिए next question, select below which has vascular tissue and produces spore but does not contain seeds. Vascular tissue present है, है ना, यानी कि ट्रेकियोफाइट्स है और स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन यहाँ पर सीड का फॉर्मेशन नहीं होता है। ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म्स। बहुत ही इजी क्वेश्चंस है ना, जो हमारे ट्रेकियोफाइट्स हैं, ये क्या क्या है? Pteridophyta, gymnosperm and angiosperm. And अगर हम बात करें आर्ट्रेकियोफाइटा की, तो आर्ट्रेकियोफाइटा में हमारे आ जाते हैं एल्गी, है ना, फंजाई। अगर हम फंजाई को भी इंक्लूड करें तो फंजाई, एल्गी एंड ब्रायोफाइटा, ठीक है। तो हमारे फंजाई में तो कोई मतलब वैस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट ही नहीं हो सकता, है ना, क्योंकि वो सैप्रोफिटिक हैं, नॉन क्लोरोफाइट्स हैं। सो आर्ट्रेकियोफाइट्स, एल्गी एंड ब्रायोफाइट्स हैं। क्लियर। जो जिम्नोस्पर्म है इसमें हमें निकेड सीड देखने को मिलते हैं, है ना, एंड जो हमारा एंजियोस्पर्म है इसमें हमें सीड का फॉर्मेशन होता है, फ्रूट का भी फॉर्मेशन होता है। और जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म कैसे हैं? हमारे फैनरोगेम्स हैं, फ्लावरिंग प्लांट्स हैं। तो अब आपके पास ऑप्शन क्या बचा? ब्रायोफाइट्स एंड टेरिडोफाइट्स। तो ब्रायोफाइट्स में तो हमारे वैस्कुलर टिश्यू है नहीं, है ना, तो ये भी हमारा क्या हुआ, एलिमिनेट हो गया। तो इस तरीके से हम एलिमिनेटिंग मेथड्स को यूज़ करके अपने करेक्ट आंसर तक पहुँचे। क्या है correct answer? Option number B, Pteridophyta. Clear. तो ऑप्शन में, क्वेश्चन में जो हमें इंफॉर्मेशन गिवन है उसी के बेसिस पे हम अपने ऑप्शंस को एलिमिनेट करते हुए अपने करेक्ट आंसर पर पहुंचेंगे। ठीक है, सबसे बेस्ट मेथड्स होता है ये आपके क्वेश्चन सॉल्व करने का। क्लियर। चलिए next question, select below how many neck canal cells are present in Dryopteris. Dryopteris में नेक कैनाल, जो ड्रायोप्टेरिस की आर्चिगोनिया है, है ना, ड्रायोप्टेरिस की आर्किगोनिया में कितने नेक कैनाल सेल प्रेजेंट होते हैं? आर्किगोनिया क्या है? टेरिडोफाइट्स की फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है जिसमें एग का फॉर्मेशन होता है, एग प्रेजेंट है। क्लियर। तो जो ड्रायोप्टेरिस की आर्किगोनिया है इसमें नेक कैनाल सेल्स कितनी प्रेजेंट होती हैं, क्योंकि हम एल्गी से जैसे जैसे हायर प्लांट्स की तरफ बढ़ते हैं वैसे वैसे नेक कैनाल सेल्स का नंबर रिड्यूस होता है। तो ड्रायोप्टेरिस में नेक कैनाल सेल्स कितनी प्रेजेंट हैं? वन, टू, मेनी या फिर नन ऑफ दिस, या फिर नन ऑफ दिस।
सो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल एक नेक कैनाल सेल प्रेजेंट होती है ड्रायोप्टेरिस की आर्चीगोनिया में। क्लियर? चलिए नेक्स्ट। तो डियर एस्पायरेंट्स एंड मेरे प्यारे लर्नर्स, ये आज की क्लास के आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चंस थे टेरिडोफाइट से रिलेटेड। तो आई होप आपने सारी क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व किए होंगे। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप अपना फीडबैक ज़रूर दें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें एंड शेयर ज़रूर करें। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है टेरिडोफाइट्स के बाद जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अगर आप चाहते हैं एक ही क्लास में हम 80 क्वेश्चन सॉल्व करें तो आप 1000 प्लस करने की कोशिश करें। हम बहुत ही जल्द हर एक क्लास में 80 टू 100 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये सभी के सभी क्लासेस आपके टीजीटी एंड पीजीटी के लिए इम्पोर्टेंस हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर एनसीईआरटी बेस्ड सभी क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है एंड इसके साथ साथ आपके ग्रेजुएशन लेवल से भी क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है, तो आपके इन दोनों के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। आप किसी भी स्टेट से टीजीटी पीजीटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उन सभी एस्पायरेंट्स के लिए ये वीडियोस एंड ये क्वेश्चंस बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। तो आप ज़रूर सॉल्व करिए इन क्वेश्चंस को, हम आपके साथ हैं और आप, आप और हम दोनों मिलकर लगातार मेहनत कर रहे हैं, तो हम दोनों लगातार मेहनत करेंगे जिससे डेफिनेटली हम लोगों का सिलेक्शन होगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में और नेक्स्ट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। Thank you so much everyone, thank you so much.